हलो फ्रेंड्स आईए अब लोग JLG के बारे में जानते हैं JLG Joint Liability Group नाव आप लोगों ने सुना होगा आईए इस पर आज विस्तार से जानते हैं Joint Liability Group जो है वो एक informal group है जिसमें 4-6 individual एक साथ आते हैं इस उद्देश से कि वो bank से loan प्राप्त कर सके या तो एक group member के mechanism के तोर पर mutual guarantee के आधार में मतलब JLG की guarantee JLG में सभी सदस्रों की guarantee रहेगी और उसमें जो भी नीडी है वो bank से finance टाप्त कर सकते हैं और JLG के जो सदस्रों होंगे group member होंगे वो engage होंगे similar type of activity में economic activity में agriculture और allied activity अब agriculture में खेती वाड़ी हो गया एलाइड में आपके हो गया पसू पालन मचली पालन आदी जो लोग करते हैं यहाँ पर आपको जान लेना है कि JLG में एक एक JLG group में जो है joint loyalty group में एक परिवार के और एक सदस्री ही जूड़ सकते हैं और यह जो है बिविन तरह के activity फार्म activity नन फार्म activity साथी साथ और फार्म activity आदी के लिए लोन ले सकते हैं इसमें जो small farmer tenant farmer share proper आदी विकर section of the society या फिर वो सभी जो की agriculture या allied activity करना चाहते हैं लेकिन उनके पास finance किस विदा नहीं है वो JLG का निर्मान करके joint group liability का निर्मान करके जो है mutual mutual जो है आपका guarantee पे bank से finance प्राप्त कर सकते हैं यहाँ पर एक बात और आपको जान लेना आवश्यक है कि joint liability group से loan लेने के लिए यह बहुत जरूरी है कि सदस्यों का जो भी सदस्यों उसमें जुड़े है वो किसी भी bank से पहले अगर उन्होंने कोई loan प्राप्त किया था तो उसमें वो default आर ना हो जरूरी है कि उन्होंने अपना टाइबली repayment किया हो साती सात वही सदस्य इस group के member बन सकते हैं जो कि agriculture allied activity में कम से कम एक सान से जुड़े हुए हो तो यह सारे condition है JLG के लिए इसमें maximum आप as a individual या group member 50,000 तक bank से loan प्राप्त कर सकते हैं और यहाँ पर active part निभाएगी पूरे group क्योंकि यह mutual understanding पर loan लिया जाता है तो group की भी जिम्यवारी बनती है कि अगर उसके किसी सदस्य ने loan लिया हो तो उसका timely repayment कराएं तो यही सारे बाते है JLG के बारे में सायद आपको समझ में आ गई होगी बाकि अगर कोई doubt हो तो नहीं चे कमेंट सक्षन में करके पूछ सकते हैं धन्यवाद